Physical chemistry में अगर बात करें तो मोल कंसेप्ट से एक क्वेश्चन ऑलमोस्ट फिक्स है, मोल कंसेप्ट एंड रिडॉक्स मिला के एक क्वेश्चन फिक्स है मतलब। अब इसमें अपना कंबशन मेथड जो होता है, जैसे इंपीरिकल फार्मूला निकालना होता है कई बार, या मॉलिक्यूलर वेट पूछ लेते हैं आपसे, बेसिक स्टोइकियोमेट्री ज्यादा आती है, है ना। रिडॉक्स आता है लेकिन टाइट्रेशन नहीं आता है नॉर्मली। टाइट्रेशन हाँ, बैलेंसिंग आ जाता है। बैलेंसिंग अब आसान है क्योंकि ऑब्जेक्टिव में तो आसानी हो जाता है, बिल्कुल वो ऑप्शन देख के हो जाता है। तो मोल कंसेप्ट से और इससे एक क्वेश्चन तो ऑलमोस्ट फिक्स है। रिडॉक्स का मेनली एप्लीकेशन ज्यादा आता है, यूज ज्यादा आता है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री वगैरह में सब जगह। हाँ भाई, सेकंड पार्ट जल्दी से बताता हूं थोड़ा सा। एटॉमिक स्ट्रक्चर और गैसियस स्टेट की बात करें तो इन दोनों को मिला के एक क्वेश्चन तो फिक्स है, एक से दो क्वेश्चन, पर एक मिनिमम आएगा। एटॉमिक स्ट्रक्चर की अगर पर्टिकुलर बात करें तो उसमें दो पार्ट आ गए, एक तो अपना बोर थ्योरी तक का पार्ट, उसमें से उसके जो मेन फॉर्मूला है उससे क्वेश्चन आ जाता है, या अपना कौन सा आ जाता है, क्वांटम मेथड। क्वांटम में आज भी खास तौर पे जो उसका क्वांटम के जो अपने कर्व्स रहते हैं, रेडियल प्रोबेबिलिटी वाले कर्व्स रहते हैं, उस सबसे आजकल क्वेश्चन काफी ट्रेंड में है, तो अगर वो करना है तो मतलब कर लीजिएगा, सही रहेगा। गैसियस स्टेट की अगर बात करें तो पहले आइडियल गैस आता है, फिर रियल गैस आता है। आइडियल गैस में तो बेसिकली सब कुछ बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ, सब किसमें आ गया, PV is equal to nRT. उसमें आप कर्व बेस्ड क्वेश्चन जरूर कर लीजिए। एक वीडियो भी मैंने बना रखा है यूट्यूब पे, how to solve any curve related question, वो देखना, वो सही लगेगा आपको, उससे कर्व रिलेटेड क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। दूसरा कौन सा है अपना, गैसियस, ये रियल गैस। रियल गैस से क्वेश्चन काफी ट्रेंड में चल रहा है आजकल। वही है ना, जो अननोन टॉपिक जो पहले से कम आते थे वो उस पर ज्यादा क्वेश्चन, पहले मेंस में तो बिल्कुल ऑलमोस्ट पूछते नहीं थे, कहां पूछते थे, एडवांस में, लेकिन आजकल पूछता है, टॉपिक्स ही है। लेकिन हाँ, गैसियस स्टेट से कोई गारंटी नहीं क्वेश्चन आएगा, यूज आ सकता है। अगले टॉपिक की अगर बात करें तो अपन बात करते हैं किसकी, थर्मो की। थर्मो से अपना क्वेश्चन एक या दो, अगेन एक तो पक्का ही है, मतलब एक तो बिल्कुल फिक्स है। फिजिकल में यही है कि हर चैप्टर से लगभग एक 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 टाइप से क्वेश्चन ऑलमोस्ट फिक्स होता है। थर्मो में अगर बात करें तो अपना फर्स्ट लॉ हो गया, कौन सा हो गया, सेकंड लॉ। फर्स्ट लॉ में अपना जो for example delta H delta P का रिलेशन जो होता है, डेल्टा एन गैसियस वाला रूल, वो जो पर्टिकुलर रिलेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। डेल्टा एच डेल्टा ई होता है ना, delta H is equal to delta E plus delta N gaseous R T, है ना। तो फर्स्ट में तो यही मेनली आता है। सेकंड में अगर बात करें तो डेल्टा जी का जो के से रिलेशन है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट से रिलेशन है, और रिएक्शन स्पॉन्टेनियस स्पॉन्टेनियस है नहीं है, हाँ। इसी का इलेक्ट्रो में जो लिंक आता है, इसी का लिंक किससे होता है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से, है ना। डेल्टा जी एनएफई वाला जो अपना रिलेशन होता है, नर्स्ट इक्वेशन वाला टाइप का, वहां से आ जाता है। तो डेल्टा जी रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांस बहुत हाई होते हैं। एंट्रोपी से क्वेश्चन कम आते हैं, आ तो सकता है लेकिन कम चांस है। यही दो मेन पार्ट अपना थर्मो का हो गया। लिक्विड सॉल्यूशन की बात करें तो लिक्विड सॉल्यूशन से एक क्वेश्चन कभी आता है कभी नहीं आता है, लेकिन आएगा तो किससे? वॉन्ट ऑफ से आने के चांसेस वॉन्ट ऑफ फैक्टर से रिलेटेड ज्यादा है सबसे ज्यादा। राउल्ट्स लॉ के बाद जो जो वॉन्ट ऑफ फैक्टर आता है, जिसमें डायमराइजेशन, ट्राइमराइजेशन, ये वाला जो सारा फैक्टर आता है, उससे क्वेश्चन आने के चांस काफी हाई होते हैं। Next solid state. Solid state से भी कभी क्वेश्चन आता है कभी नहीं आता है। सॉलिड स्टेट में लेकिन अपना क्रिस्टल कितने तरह के होते हैं, यूनिट सेल कितने तरह के होते हैं, उसके अलावा उसमें जो डेंसिटी वाला रहता है, मेन फॉर्मूला डेंसिटी वाला, उससे क्वेश्चन आने के चांस बहुत हाई होते हैं। रेडियस रेशियो से कम आता है, राइट। बाकी तो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट इसमें भी बहुत सारे हैं। सरफेस केमिस्ट्री की बात करते हैं, सरफेस केमिस्ट्री से भी अगेन कभी आता है कभी नहीं आता है, लेकिन आजकल ट्रेंड में इसमें आइसोथर्म्स वगैरह तो कॉमन है, लेकिन कोलोइडल वाला जो पार्ट रहता है, टिंडल इफेक्ट और इन सबसे क्वेश्चन थोड़ा ट्रेंड में ज्यादा है सरफेस का, यानी जो सेकंड पार्ट है ना सरफेस का, सरफेस के अंदर ही सरफेस केमिस्ट्री में वो ज्यादा आता है। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एक क्वेश्चन तो बिल्कुल फिक्स है, एक या दो क्वेश्चन। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? नर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। और दूसरा पार्ट जो रहता है कौन सा रहता है? हाँ, कोलरॉश लॉ बोलते हैं ना उसको वैसे, हाँ। प्राइमरीली इन दो से आता है, या इनका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट से कंबाइन करके क्वेश्चन आ जाता है, थर्मो से मिक्स होके आ जाता है, मिक्स होके क्वेश्चन आ जाता है। हाँ, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो रिडॉक्स वाला पार्ट हो गया, मतलब ऑक्सीडाइज होगा, रिड्यूस होगा, इस सबसे क्वेश्चन आ जाता है। केमिकल काइनेटिक्स से एक क्वेश्चन फिक्स है, एक क्वेश्चन फिक्स है, और ये इजी चैप्टर है रिलेटिवली। सीरीज पैरेलल रिएक्शन नहीं आता है, ध्यान रखिएगा। इसमें जो क्वेश्चन आता है केमिकल काइनेटिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट रेट लॉ पे आता है। रेट लॉ है तो निकालने पे आ जाएगा या हाफ लाइफ पे आ जाएगा, फर्स्ट ऑर्डर पे ही मेनली क्वेश्चन आएगा, है ना। इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम में सबसे पहले एक तो केपी और केसी का जो रिलेशन है उससे उससे क्वेश्चन आते हैं काफी बार, आज भी काफी बार आते हैं। और इवन मैं बता रहा हूं आपको केमिकल जो है ना उससे क्वेश्चन आने के चांस ज्यादा है, क्योंकि एनसीईआरटी में आप देखोगे तो उसके रिलेटेड थ्योरी पार्ट जो है वो ज्यादा है। तो केमिकल में केपी केसी का रिलेशन और सिंपल एक वो होता ना K1 K2 K3 का रिलेशन, जैसे एक रिएक्शन है ओवरऑल इक्विलिब्रियम की, उसके कई स्टेप दे दिए तो उनमें रिलेशन बताना होता है, राइट। तो वो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आयनिक इक्विलिब्रियम की अगर बात करें तो आयनिक से उतने क्वेश्चन नहीं आते। आयनिक से आएगा तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, जैसे कि अपना बफर हो गया, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस हो गया, तो बिल्कुल डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। आयनिक टफ वाला नहीं आता जो एडवांस में आता है, वैसा नहीं आता है, ठीक है। बिल्कुल बेसिक आता है आयनिक, जिसमें अपना जो दो तीन टॉपिक्स हैं इनके डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, बस आप आइडेंटिफाई कर पाओ कि ये कौन से टाइप का है भाई, बफर है, क्या है क्या नहीं है।
आई थिंक सारा हो गया, कोई रह तो नहीं गया, सब हो गया है ना। तो आई थिंक जितना डिटेल में मैं बता सकता हूँ, क्योंकि फिर टाइम मिलता नहीं अपने को, अब नहीं बताएंगे तो कब, क्या एक महीने तो बचा। ठीक है बच्चों।